हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का genuine classes में। सभी प्यारे विद्यार्थियों को नमस्कार। Rajasthan R S M S S B L D C भर्ती दो हज़ार तेईस की अगर हम बात करें, नई भर्ती का नोटिफिकेशन कब तक जारी होगा, राजस्थान में एलडीसी नई भर्ती कब तक आएगी, सीईटी का रिजल्ट कब तक आएगा, एलडीसी में कितनी पोस्ट होंगी, फॉर्म कब से कब तक भरे जाएंगे, एग्जाम कब होगी, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। साथ ही मैं आपको बताऊंगा आपको क्या पढ़ना है, कहां से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ये भी जानकारी दूंगा। तो एंड तक आपको वीडियो को देखना है। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो R S M S S B L D C भर्ती अब इसी का इंतजार है, सब विद्यार्थियों को अब इसी का इंतजार है। यहां पर पंद्रह लाख विद्यार्थी जिन्होंने यहां पर C E T ten plus two दिया है, उन सभी को यही इंतजार है कि यहां पर एलडीसी की वैकेंसी कब आएगी, इसकी एग्जाम कब होगी। सीईटी दे चुके हैं, किसी के सौ क्वेश्चन सही हैं, किसी के यहां पर एक सौ दस क्वेश्चन सही हैं, किसी के एक सौ पांच क्वेश्चन सही हैं, किसी के पचानवे क्वेश्चन सही हैं। तो यहां पर आपका सीईटी का रिजल्ट कब तक आ सकता है, इसको लेकर कुछ दिन पहले ही आपको मैंने इंफॉर्मेशन दी थी। आपका जो रिजल्ट है सीईटी टेन प्लस टू का और ग्रेजुएशन लेवल का, दोनों का ही रिजल्ट जो है पंद्रह या बीस अप्रैल से पहले पहले आपका जो रिजल्ट है वो जारी होने वाला है। तो यहां पर जो आपका सीईटी का रिजल्ट है यह आपका बीस अप्रैल से पहले पहले जारी हो जाएगा। और ये मैं खुद नहीं बोल रहा हूं, ये आपके जो उपेंद्र यादव जी हैं, बेरोजगार एकीकृत महासंघ के जो अध्यक्ष हैं, उनका कहना है। और जिस हिसाब से राजस्थान में रिजल्ट आ रहे हैं, आंसर की जारी हो रही है, आप देख सकते हैं हाईकोर्ट एलडीसी का एग्जाम उन्नीस तारीख को हुआ है और बीस तारीख को आंसर की आ गई है, यानी उसका रिजल्ट भी जल्दी आ जाएगा। तो अब राजस्थान में सभी भर्तियों का जो प्रोसेस है वो बहुत जल्दी यहां पर जो है हो रहा है। और बाकी की जो नई भर्तियां हैं, जिसमें आपके काफी सारी भर्तियां यहां पर सम्मिलित की गई हैं, एलडीसी हो, आपके राजस्थान पुलिस कांस्टेबल हो, इन सभी भर्तियों का जो विवरण है काफी जल्दी आने वाला है। तो सबसे पहले आपका सीईटी का रिजल्ट आएगा, उसके बाद में काफी चीजें क्लियर हो जाएंगी, कितने गुना विद्यार्थियों को पास किया जाएगा, मिनिमम क्राइटेरिया के आधार पर पास करेंगे या पोस्ट के आधार पर पास करेंगे, ठीक है ना, ये सब कुछ क्लियर हो जाएगा। राजस्थान में एलडीसी के सभी विभाग के अंदर बहुत सारे पद खाली हैं और बहुत सारे आरटीआई के तहत यहां पर सूचना भी मिली और हमने वीडियो भी बनाया कि चाहे शिक्षा विभाग हो, एजुकेशन के अलावा आपके और भी काफी सारे डिपार्टमेंट है, आरपीएससी है, सेक्रेटरीट है, या आपके जितने भी अधीनस्थ यहाँ पर विभाग है, उन सभी के अंदर एलडीसी के पदों की काफी भारी यहाँ पर जो है रिक्वायरमेंट है और तकरीबन दस हजार पदों पर भर्ती आएगी। मैं आपको बता देता हूं कि एलडीसी के कितने पद होंगे, तो दस हजार मान के चलिए, इससे ज्यादा भी हो सकते हैं लेकिन इससे कम नहीं होंगे, इससे प्लस ही होंगे। तो दस हजार पदों पर यहां पर एलडीसी की भर्ती का जो नोटिफिकेशन है या आउट होगा। दो हजार तेईस की सबसे बड़ी वैकेंसी है। अगर आपने बारहवीं पास कर रखा है और आपकी उम्र अट्ठारह साल है तो आप लोग फॉर्म लगा सकते हैं। साथ में आपने सीईटी दिया हुआ होगा, सीईटी का प्रमाण पत्र आपका रिजल्ट आते ही जारी हो जाएगा। तो जब अगर रिजल्ट आपका बीस अप्रैल से पहले आ जाता है तो आपका यहां पर जो नोटिफिकेशन है ये कब तक आएगा, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जून में इसका प्रोसेस हो जाएगा, यानी मिड जून के अंदर पंद्रह जून के आसपास आपका जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएंगे। एलडीसी का एक विस्तृत नोटिफिकेशन आपके पास में आ जाएगा, फॉर्म भी स्टार्ट कर दिए जाएंगे और एग्जाम भी इसकी जो है जल्दी हो जाएगी, यानी दो हज़ार तेईस के अंदर ही इसकी जो एग्जाम है वो कंडक्ट करा ली जाएगी। तो ज्यादा समय आपके पास में नहीं है, बहुत कम समय आपके पास बचा हुआ है। तो रिजल्ट आने के बाद तुरंत ही अगर फॉर्म भरवा लेते हैं तो जून या जुलाई में ही आपकी एग्जाम हो सकती है, ठीक है ना, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। तो जितने जल्दी यहां पर रिजल्ट आता है सीईटी का, उतने जल्दी आपके यहां पर एलडीसी के फॉर्म भरवाए जाएंगे और उसके तुरंत बाद आपका एग्जाम भी हो जाएगा, ज्यादा समय आपको नहीं मिलेगा। तो अभी से आपको प्रिपरेशन करनी है। अब आप सीईटी से भी फ्री हो चुके हैं, अब आप हाईकोर्ट एलडीसी से फ्री हो चुके हैं, सभी एग्जाम अब फ्री हो चुके हैं। कुछ बच्चे यहां पर रीट मेंस की प्रिपरेशन कर रहे थे, उनका भी यहां पर आंसर किया गया है। तो अब सब तरह से यहां पर फ्री हो चुके हैं। तो अब हमारा जो मेन टारगेट है वो एलडीसी है, ठीक है ना। तो एलडीसी के लिए आपको जो है अच्छे से प्रिपरेशन करनी है। एलडीसी की तैयारी कैसे करें, तो एलडीसी की तैयारी के लिए हमने एक फ्री क्लास लगाई है यूट्यूब पर, रोजाना शाम को सात बजे साइंस की क्लास मैंने स्टार्ट करी है, ठीक है ना। साइंस की क्लास जो है मैंने स्टार्ट करी है। अब आप बोलेंगे सर सिलेबस तो आया ही नहीं, सिलेबस का क्या पता, साइंस होगी नहीं होगी, कैसे होगी। तो भाई मैं आपको बता देता हूं, अगर सिलेबस चेंज भी होता है, क्योंकि इस बार सब कुछ चेंज होगा। क्यों होगा? क्योंकि इस बार सीईटी हुआ है तो एक तरह से प्री एग्जाम हो चुका है, अब मेंस एग्जाम होगा। तो इस मेंस एग्जाम में देखो कभी भी सिलेबस नहीं बदलता, पैटर्न बदलता है। हो सकता है साइंस के क्वेश्चन की संख्या कम कर दें या एक ही पेपर कर दें। पहले आपके दो पेपर होते थे, जिसमें आपके पहले पेपर के अंदर जीके आएगा, पचास क्वेश्चन आपके जीके के, पचास आपके जो है मैथ्स के क्वेश्चन, ठीक है ना, और पचास आपके यहाँ पर जो है साइंस के क्वेश्चन आते थे। अभी क्या हो सकता है कि इसको एक पेपर में ही कर दें और हिंदी इंग्लिश भी इसी में ऐड कर दें, ऐसा हो सकता है। लेकिन पढ़नी आपको सभी सब्जेक्ट है, आपको जीके भी पढ़नी है, इसके अलावा आपको साइंस भी पढ़ना है, आपको मैथ्स भी पढ़नी है और और भी सब्जेक्ट आपको पढ़नी पड़ सकती है, हिंदी इंग्लिश तो आपको पढ़नी पड़ेगी। तो यहाँ पर स्टार्टिंग हमें साइंस से कर रहे हैं, धीरे धीरे स्टार्ट करते हैं। देखो एक साथ तो सब कुछ कुछ भी नहीं होता। तो साइंस की अगर हम बात करें, साइंस में बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहा हूँ। मैंने टॉपिक कल से स्टार्ट कर दिया है, ब्लड पढ़ाना मैंने स्टार्ट कर दिया है जो आपके सिलेबस में है ब्लड ग्रुप, आज भी और डिटेल पढ़ाने वाला हूँ। तो आप लोग सभी शाम को सात बजे जुड़ जाएं। इस बार अगर आप चूक गए ना, फिर चूक ही जाओगे आप, ठीक है ना, क्योंकि बार बार भर्तियां नहीं आती है, फिर करो पांच साल का इंतजार, ऐसा नहीं होगा, ठीक है ना। तो भैया आप तैयारी करनी पड़ेगी और नोटिफिकेशन का भर्ती का इंतजार मत करो। मुझे वो बच्चे बहुत ही ऐसा लगते हैं कि यार सर फॉर्म कब से भरे जाएंगे, सर वैकेंसी कब आएगी। अरे वो तो आ जाएगी जब घोषणा हो चुकी है, सीईटी हो चुका है तो वैकेंसी भी आएंगी। सीईटी क्यों लिया इन्होंने, इतने पागल तो है नहीं, है ना, इसने इन्होंने सीईटी ले लिया है, सीईटी लिया है, एक साल की वैधता है, तो एग्जाम भी होगी, भर्ती भी होगी। अब रिजल्ट की घोषणा भी हो चुकी है लगभग कि बीस अप्रैल से पहले रिजल्ट आ जाएगा, बोर्ड ने भी बोल दिया है। तो तैयारी शुरू कर दो, नहीं तो एक डेढ़ महीना ही मिलेगा आपको। बोर्ड बहुत, जो आपका राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड है, ये बहुत कम समय देता है। तो फिर बोलोगे सर समय ही नहीं है, फिर यहाँ पर ट्विटर कैंपेन चलाएंगे, एग्जाम को डेट को आगे बढ़ाओ। तो अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो भाई, स्टार्ट कर दो, ठीक है ना। तो यहाँ पर साइंस हमने स्टार्ट कर दी है। बाकी जो है ऐप की भी पूरी जो यहाँ पर कंप्लीट चीज हो चुकी है। ऐप बहुत जल्दी आपका लॉन्च होने वाला है, एक तारीख हमने डिसाइड किया है कि लॉन्च कर देंगे और उस पर भी साइंस का कोर्स हम जो है कंप्लीट साइंस का कोर्स में डालने वाला हूं। बाकी सब्जेक्ट का बाद में बता दूंगा। अभी फिलहाल हम साइंस से शुरुआत कर रहे हैं और साइंस आपको अच्छे से पढ़नी है। साइंस के लिए मैं ये नहीं बोलूंगा कि मैं बहुत तगड़ा पढ़ाता हूं, राजस्थान का नंबर वन टीचर हूं, ऐसा मैं कुछ नहीं बोलूंगा, लेकिन इतना पढ़ा दूंगा कि जो कॉन्टेंट मैं आपको पढ़ाऊंगा उसी में से छपेगा। आप सीईटी की अगर हम बात करें, सीईटी में जितनी भी मैंने पढ़ाया है, मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट पैंतालीस क्लास ली थी यूट्यूब पर, उसमें से लगभग अस्सी परसेंट कंटेंट जो है उसी में से छपा है और इसका प्रूफ मैंने आपको शॉर्ट वीडियो बनाकर दिखाया, टेलीग्राम पे दिखाया। अब आपको विश्वास फिर जताना होगा, बिल्कुल फ्री पूरी एनर्जी के साथ में, अच्छे कंटेंट के साथ में आपके सामने सात बजे आ रहा हूं, तो तैयारियों में जुट जाइए। धन्यवाद।